आप सबको गुरु पर्व की अनेक अनेक शुभकामनाएँ। शायद ये गुरु नानक देव जी के आशीर्वाद है, महान गुरु परंपरा के आशीर्वाद हैं कि जिसके कारण मेरे जैसे एक सामान्य व्यक्ति के हाथों से कुछ अच्छे पवित्र कार्य करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। और इसलिए जो कुछ भी अच्छा हो रहा है, वैसे गुरुजनों का, संतजनों के आशीर्वाद के कारण है, हम लोग कुछ नहीं हैं। और इसलिए सम्मान का अधिकारी मैं नहीं हूँ, सम्मान के अधिकारी ये सभी महापुरुष हैं, ये सभी गुरुजन हैं, जिन्होंने सदियों से त्याग तपस्या की महान परंपरा के साथ इस देश को बनाया है, इस देश को बचाया है। मेरा सौभाग्य रहा कि गुजरात में मुख्यमंत्री बनने के बाद और उसके पहले जब वहाँ गुजरात में भयंकर भूकंप आया था तो कच्छ के लखपत में जहाँ गुरु नानक देव जी रहे थे और आज भी गुरु नानक देव जी की पादुकाएँ वहाँ है। भूकंप के कारण वो ध्वस्त हो गया था। जब मैं मुख्यमंत्री बन के गया तो मेरे सामने पहला काम था कि कच्छ के भूकंप पीड़ितों के पुनर्निर्माण का। मैं ध्वस्त हुए गुरुद्वारे पर भी गया और उसी समय शायद यही परंपरा के आशीर्वाद थे कि मेरे लिए आदेश हुआ कि मुझे कुछ करना है और उसका पुनर्निर्माण करने का निर्णय किया। लेकिन ये चिंता की कि जैसा था, जिस प्रकार की मिट्टी से बना था, उसके योग्य लोगों को ढूंढा जाए, ऐसी मिट्टी को लाया जाए और उसी से बनाया जाए और उसका पुनर्निर्माण किया। आज वो स्थान वर्ल्ड हेरिटेज में अपनी जगह बना चुका है।
हमने उड़ान योजना उड़ान योजना से हवाई सफर सस्ती करने की योजना बनाई। तो तुरंत आदेश हुआ और विचार आया तो उड़ान योजना की शुरुआत पहले दो स्थान पर जो की, उसमें एक नांदेड़ साहब से शुरू किया। मेरा सौभाग्य रहा, बादल साहब के मुझ पर काफी आशीर्वाद बने रहे। मुझे कई वर्षों तक पंजाब में काम करने का मौका मिला था और उसके कारण मुझे जो कुछ शायद मैं गुजरात में रह करके नहीं समझ पाता था, शायद नहीं जान पाता, वो पंजाब में आप लोगों के बीच रह करके, बादल साहब के परिवार के निकट रह करके बहुत कुछ जाना समझा। और मैं हमेशा अनुभव करता था कि गुजरात का और पंजाब का एक विशेष नाता है, क्योंकि जो पहले पंच प्यारे थे उसमें एक गुजरात से द्वारिका का था। और इसलिए द्वारिका जिस जिले में पड़ता है वो जामनगर में हमने गुरु गोविंद सिंह जी के नाम से एक बहुत बड़ा अस्पताल बनाया है, क्योंकि कल्पना यही रही है कि देश के हर कोने में महापुरुषों ने हमारे देश के लिए एकता के जो मंत्र दिए हैं, और गुरु नानक देव जी के बातों में तो हमारे देश की पूरी सांस्कृतिक परंपराओं का निचोड़ हमें गुरुबाणी में महसूस होने को मिलता है। हम अनुभव कर सकते हैं, हम अपनापन महसूस कर सकते हैं कि हर शब्द में और इतनी सरल रूप से इन चीजों को हमारे लिए मार्गदर्शक के ऊंच नीच का भेद, उस समाज, समाज की जो कठिनाइयां थी, बुराइयां थी, उसको इतने सरल ढंग से एड्रेस किया है। ऊंच नीच का भाव खत्म हो, जातिवाद का भेदभाव खत्म हो, एकता के सूत्र से बंधे हुए हो, ईश्वर के प्रति श्रद्धा समान भाव से हो, हर चीज। और ऐसी महान परंपरा हम सबको प्रेरणा देती रहे देश की एकता और अखंडता के लिए। ये गुरुबाणी, गुरु नानक देव जी का आदेश, संदेश, इससे बढ़कर के हमारे लिए कुछ नहीं हो सकता है। और वही देश की एकता और अखंडता के लिए सबसे बड़े सामर्थ्यवान हमारे पास संदेश है। मैं मानता हूं कि करतारपुर का ये निर्णय सन सैंतालीस में जो हुआ सो हुआ।
कुछ ऐसी बातें होती है जो शायद सरकारों, सेनाओं, उसके बीच जो होता होगा होता होगा। उसके रास्ते कब निकलेंगे वो तो समय बताएगा। लेकिन जन जन का जुड़ाव, पीपल टू पीपल कांटेक्ट, उसकी एक ताकत होती है। किसने सोचा था कि बर्लिन की दीवार गिर सकती है? शायद गुरु नानक देव जी के आशीर्वाद से करतारपुर का कॉरिडोर, ये सिर्फ कॉरिडोर नहीं, जन जन को जोड़ने का एक बहुत बड़ा कारण बन सकता है। गुरुबाणी का एक एक शब्द उसमें हमें शक्ति दे सकता है और यही ताकत लेकर के हम, क्योंकि हम तो वसुधैव कुटुंबकम वाले हैं, पूरे विश्व एक परिवार है, इस आदर्शों से हम पले बड़े लोग हैं। हम वो लोग हैं जो कभी किसी का बुरा नहीं चाहते हैं। और आप कल्पना कीजिए, साढ़े पांच सौ साल पहले जब साधन नहीं थे, व्यवस्थाएं नहीं थे, गुरु नानक देव जी ने हिंदुस्तान के चप्पे चप्पे पदयात्रा की। कहां आसाम, कहां कच्छ, और पदयात्रा करके उन्होंने एक प्रकार से पूरे हिंदुस्तान को अपने भीतर समाहित कर दिया था। ऐसी साधना, ऐसी तपस्या, और आज ये गुरु पर्व हम सब के लिए एक नई प्रेरणा, नई ऊर्जा, नया उत्साह का कारण बने, जो देश की एकता और अखंडता के लिए हमें एक शक्ति दे और हम सब मिल करके, क्योंकि संगत की अपनी एक ताकत है, एक महान परंपरा। ये लंगर सामान्य खाने पीने की व्यवस्था नहीं है, लंगर एक संस्कार है, लंगर एक विरासत है, कोई भेदभाव नहीं। ये कितना बड़ा योगदान सरल पद्धति से दे दिया है। और इसलिए आज के इस पावन पर्व पर मैं इस पवित्र वातावरण में और गुरु ग्रंथ साहब की मौजूदगी में मैं इस महान परंपरा को प्रणाम करते हुए, गुरुजनों की महान त्याग तपस्या को नमन करते हुए, जो आपने मेरा सम्मान किया वो सम्मान मेरा नहीं है, इस महान परंपरा का सम्मान है। हम सब जितना कर सके इतना कम है, हमें शक्ति दें ताकि हम और अधिक अच्छा कर पाएं। फिर एक बार आप सबका हृदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं।